Welcome to Filmi Varta. तो दोस्तों, आज मैंने the call of the wild movie देखी और यह मूवी सच में अद्भुत है। इसके अलावा मुझे कोई शब्द नहीं मिला इसे डिस्क्राइब करने के लिए। हो सकता है कि आपको ये लगे कि मैं कुछ ज़्यादा फेंक रहा हूँ, लेकिन जब आप यह मूवी देखेंगे तो आपको सच में यह रियलाइज़ होगा। कुछ मूवीज़ ऐसी बन जाती है ना जो जिसमें कोई खामी नहीं होती, ये बस उसी प्रकार की मूवी है। इस मूवी को मैं क्लासिक मूवी की श्रेणी में भी रखना चाहूँगा क्योंकि इस मूवी को जितनी बार आप देखेंगे आपको एक नया अनुभव मिलेगा। दोस्तों, मैं आपको यहाँ बता देना चाहूँगा कि यह 1903 में आई सेम नेम की novel the call of the wild पर बेस्ड है और इसके लेखक है Jack london. चलिए इसके प्लॉट के बारे में बात कर लेते हैं। कहानी में 1890 का कैलिफोर्निया दिखाया गया है। इस प्रांत के एक शहर में buck नाम का एक डॉग रहता है जो काफ़ी समझदार है, इमोशनल है और सबकी मदद करता है, चाहे फिर वह इंसान हो या जानवर। वो बस सामने वाले की इमोशंस को समझ जाता है और जहाँ तक हो सके उसकी मदद करने की कोशिश करता है। buck का मालिक है जज मिलर, पर buck अपने मालिक के घर नहीं रहता, वह वह हमेशा बाहर घूमते रहता है और इसके कारण जज मिलर उसे पनिश भी करता है। एक दिन जज मिलर का माली डॉग को चुरा लेता है और उसे बुरे लोगों के हाथों बेच देता है। फिर शुरुआत होती है buck के संघर्ष और डेडिकेशन की। उसे बहुत सी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, उसे कई मालिक मिलते हैं और इन सब में जो घटनाएं होती है वो काफ़ी मज़ेदार होती है और ये जर्नी आपको सच में रोमांचित करती है और आपको इमोशनल भी कर देती है। अब आगे और क्या-क्या होता है ये सब जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी होगी। इस मूवी में एक बहुत अच्छी फिलासफी भी छुपी है कि आ, इंसान पैसे के पीछे भागते रहता है, पर पैसे से वह न तो प्यार खरीद सकता है, न किसी के इमोशंस खरीद सकता है और न न ही किसी की वफादारी। पर जैसे ही वह एक अच्छा इंसान बनता है ये सारी चीज़ें उसे ऑटोमेटिकली मिल जाती है। मूवी के टेक्निकल एस्पेक्ट्स में से सिनेमेटोग्राफी की अगर बात की जाए तो इसकी सिनेमेटोग्राफी काफ़ी लाजवाब है। एक से एक खूबसूरत सीन आपको देखने को मिलते हैं। पेड़ पौधे से लेके वाइल्ड लाइफ एवं नदी पहाड़ सारे आपकी आंखों को सुकून देंगे। सारे एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस बेहतरीन हैं। डॉग का अपीयरेंस और उसके फनी मोमेंट आपके चेहरे पर एक मुस्कान से ला देते हैं। मुझे ऐसा फील होता है कि डॉग को प्रॉपर ट्रेनिंग दी गई होगी, उसके बाद एक एक सीन शूट किया गया होगा, इसीलिए सारे सीन इतने परफेक्ट हैं। और मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि ये इस मूवी की कहानी यूनिक तो नहीं पर इंटरेस्टिंग है। इस मूवी से आप शुरू से कनेक्ट हो जाते हैं और लास्ट तक बने रहते हैं। और डॉग के कैरेक्टर से तो आपको प्यार ही हो जाएगा, जिस तरह से वो अटखेलियाँ करता है, नादानियाँ करता है, शरारतें करता है और अपने साहस का परिचय देता है, यह देखना आपको सच में मज़ा आ जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आप वाइल्ड लाइफ के शौकीन हैं और डॉग लवर्स हैं तो आपको यह मूवी मिस नहीं करनी चाहिए। इस मूवी को आप Amazon Prime Video पर इंग्लिश में देख सकते हैं, हिंदी में अभी तक यह डब नहीं हुई है। मेरी तरफ से इस मूवी को 10 में से 9 स्टार। आप क्या सोचते हैं इस मूवी के बारे में मुझे कमेंट करिए। अगर आपको मेरा यह रिव्यू पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.